Hello everyone, welcome to the last part of class 11th history chapter 4। और यहाँ पर हमने पिछली वीडियो में देखी थी ये प्यारी सी पेंटिंग। इसका क्या मतलब है? ये एक स्टोरी का पार्ट है और जो स्टोरी है उस स्टोरी में से जो ये वाला है ये दिमना है। ये दिमना एक जैकल था, सियार, और ये किससे बात कर रहा है? ये बात कर रहा है, अ, जो हमारे लायन थे। लायन का नाम क्या था? असद। तो ये मिनिएचर पेंटिंग है जो इसको डिपिक्ट कर रही है। अब अगर हम बात करें बिगनिंग ऑफ इलेवेंथ सेंचुरी की, तो जो गजनी थे वो पर्शियन लिटरेरी लाइफ के एक तरीके से सेंटर पॉइंट बन चुके थे। जो पोइट्स थे वो नेचुरली इस किंग की ब्रिलियंस से अट्रैक्ट होते थे और इनफैक्ट जो किंग्स भी थे ना वो क्या चाहते थे कि उनसे भी पोइट अट्रैक्ट हो ताकि उनकी जो महानता है, जो उन्होंने काम किए हैं, वो हमेशा ज़िंदा रह सकें। वरना तो भैया किसी ने महान काम कर दिया, किसी ने देखा ही नहीं, तो फिर वो आगे की जनरेशन कैसे याद रखेगी। तो जो महमूद ऑफ गजनी है उन्होंने अपने आसपास पोइट्स को, अ, गैदर अराउंड कर, करवाया और जिन्होंने बहुत सारी एंथोलॉजीज यानी कि दीवान्स और एपिक पोइट्रीज यानी कि मसनवी उनके लिए लिखी, उनके बारे में लिखी। मोस्ट आउटस्टैंडिंग कौन सी थी इसमें? फिरदौसी जो थी, जिसमें लगभग तीस साल लगे थे इसको कंप्लीट होने में। और जो ये कंप्लीट होके बुक का नाम क्या था? शाहनामा, बुक ऑफ किंग्स। इसके अंदर फिफ्टी थाउजेंड कपलेट्स हैं, यानी कि दो दो लाइंस की जो बात हम कर रहे हैं, जो कि इस्लामिक लिटरेचर में मास्टरपीस बन गई। अब जो शाहनामा है, कलेक्शन है किसका? ट्रेडिशन का, लेजेंड्स का। लेजेंड्स कौन होते हैं? जो, अ, एक तरीके से कहानियाँ होती हैं, मोस्टली एनिमल्स के बारे में भी हो सकती हैं एंड कुछ इसके एक्सेप्शंस हैं कि ये महान किंग्स के बारे में भी हो सकती है। इनमें से सबसे इम्पोर्टेंट थी रुस्तम। ज़्यादातर लेजेंड्स एनिमल्स की जो स्टोरी होती है उनके बारे में लिखी जाती है। और रुस्तम के अंदर या लेजेंड्स के अंदर क्या डिपिक्ट करते हैं कि ईरान जो था वो कैसा था अरब के कॉन्क्वेस्ट से पहले तक, उसके बाद की भी चीज़ें लिखी गई हैं। और जो गजनवी ट्रेडिशन था, जो पर्शियन था, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट लैंग्वेज बन जाती है, लैंग्वेज ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन और कल्चर वगैरह की लैंग्वेज बन जाती है। अब कैटलॉग जो मान लो किताब अल फिर किताब अल फेरिश्त हैं, जो बगदाद के आ, मतलब बगदाद बुक सेलर इब्न नादिम जो हैं, वो उसमें क्या बताते हैं कि काफ़ी सारे मॉरल एजुकेशन की बातें बताते हैं। इस टाइप की मॉरल स्टोरीज जो होती हैं ताकि रीडर्स इससे खुश हों ये सारी चीज़ें पढ़ के। जो ओल्डेस्ट है इसमें वो है कालिया व दीमना। अब इसमें दो जैकल दो सियार की कहानी है। ये इसी स्टोरी का ही ये फ़ोटो दे रखा है इसमें यहाँ पे। और ये थी क्या, ये अरेबिक वर्जन थी या एक तरीके से जो अरबी में ये कहानी लिखी गई थी जो ऑलरेडी किसी और लैंग्वेज में लिखी गई थी पंचतंत्र की स्टोरीज में। पंचतंत्र की स्टोरीज मोस्टली संस्कृत में लिखी हुई थी।
अब जो लिटरेरी वर्क था, वो एडवेंचर ऑफ अलेक्जेंडर, सिंदबाद, इनके बारे में लिखा गया, अनहैप्पी लवर्स के बारे में सच एज कायस, इसमें मजनून और मैडमैन था, और उसके अलावा ये सारी चीज़ें ओरल थी, रिटर्न थी। एक और चीज़ जो फेमस थी वहाँ पे वो थाउजेंड एंड वन नाइट्स थी। ये अनदर कलेक्शन ऑफ स्टोरीज थी by a single narrator. Single narrator कौन थी? जो थी शाहरजाद। वो अपने हस्बैंड को हर रात एक स्टोरी सुनाया करती थी। अब जो कलेक्शन थी वो ओरिजिनली इंडो पर्शियन में थी, फिर उसको अरेबिक में ट्रांसलेट किया गया था लगभग एट्थ सेंचुरी में। तो काफ़ी सारी बुक्स के बारे में इन्होंने हमको दे रखा है। नाइन्थ सेंचुरी ऑनवर्ड जो स्कोप था अदब का, अदब हमने लास्ट वीडियो में क्या देखा था, अदब या तहजीब, कि आप सब चीज़ से बहुत प्यार से पेश आते हो, बहुत तमीज़ से पेश आते हैं। इसके अंदर जो भी आप वो लिख रहे थे, जो भी पोइट लिख रहे थे, तो अदब का बहुत ध्यान रखा गया था, चाहे वो बायोग्राफीज़ हों या एथिक्स हों, एथिक्स की मैनुअल्स हों, या एक तरीके से जो मिरर्स हैं प्रिंसेस प्रिंस की, लाइक जो प्रिंसों की कहानियाँ, राजकुमारों की कहानियाँ हैं, उनको जैसे डिपिक्ट कर रहे हैं वो, तो इन सब में अदब का बहुत ज़्यादा ध्यान रखा गया था। जो ट्रेडिशन है हिस्ट्री राइटिंग का, वो मुस्लिम सोसाइटीज़ में काफ़ी इस्टेब्लिश था। अब जो हिस्ट्री बुक्स हैं वो स्कॉलर, स्टूडेंट सब लोग रीड करते थे उस समय भी, अब भी रीड करते हैं। रूलर और ऑफिशियल्स के लिए जो हिस्ट्री था वो गुड रिकॉर्ड था ग्लोरीज ऑफ अचीवमेंट का, कि किस तरीके से उन्होंने सारी चीज़ें अचीव करी थी, ताकि उनको क्या मिलता है, मोटिवेशन मिलता है। अगर आप कोई महान स्टोरी पढ़ते हैं, महान कहानियाँ पढ़ते हैं, तो आपको वो पढ़ के उससे मोटिवेशन मिलता है, आप बेटर फील करते हैं। अब जो कई सारी स्टोरीज ऐसी थी जिनका मेन मकसद क्या था कि वो एक्सप्लोर कर सकें जो इस्लाम की यूनिटी है, या जो वर्ल्ड में एक ही इस्लाम की बहुत सारी वैरायटी है, उन सब चीज़ों को एक्सप्लोर किया जाए। अब जो और भी बुक्स हैं वो क्या बताती हैं कि जो वर्ल्ड है उसको सात क्लाइम्स में या इक्लिम में बांटा गया था जो इक्वेटर के पैरेलल थी, और ये भी सब चीज़ें बताई गई थी कि किस तरीके से एक दिन डिवाइड हो रहा था, किस तरीके से वो टाइम देखा करते थे। ये सब पुरानी किताबों में काफ़ी इन सब चीज़ों का वर्णन था, काफ़ी इन सारी चीज़ों को डिस्क्राइब किया गया था। अगर एक हम एक्सेप्शन की बात करें, एक्सेप्शन इन द सेंस जो ब्यूटी थी राइटिंग की, एल्बरूनी की, उन्होंने फेमस बुक लिखी थी और उन्होंने सिर्फ मुस्लिम राइटर थे, लेकिन फिर उन्होंने सिर्फ इस्लाम के बारे में नहीं लिखा था, उन्होंने पूरे वर्ल्ड के बारे में लिखा था, पूरे वर्ल्ड के कल्चर के बारे में लिखा था कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ इस्लाम में ही कल्चरल वेराइटीज़ हैं, ब्यूटी ऑफ कल्चर है, वो हर धर्म में है, और इस चीज़ को उन्होंने डिपिक्ट किया था। दसवीं सेंचुरी तक जो इस्लामिक वर्ल्ड था वो इजीली रिकग्नाइजेबल था ट्रैवलर से, क्योंकि वो उसके बारे में इतना पढ़ चुके थे कि उनकी जानकारी उनको पहले से ही थी। मान लो आपको कहीं जाना है, कहीं घूमने के लिए जाना है, आपने उस चीज़ के बारे में बहुत सारी रिसर्च कर रखी है, आपने बहुत सारी वीडियोस देख रखी है, उस पर ब्लॉग्स पढ़ रखे हैं, तो आपको वो जगह उतनी ज़्यादा अनजानी नहीं लगेगी, क्योंकि आपको पता ही होगा कि वहाँ पे क्या हो रहा है।
और जो रिलीजियस बिल्डिंग थी वो ग्रेटेस्ट सिंबल था एक, कि जैसे जहाँ पे भी जो बुक लिखते थे प्लस जो फ़ोटोज़ होती थी वहाँ पे मॉस्क्यू श्राइन्स की वो फ़ोटो होती थी। और लगभग आप ये देखिए सबका स्ट्रक्चर कैसा होता है, सेम ही होता है। तो इसीलिए वो जाते ही पहचान जाते थे कि हाँ ये इस्लामिक वर्ल्ड जो है वो शुरू हो गया है। अब जो फर्स्ट इस्लामिक सेंचुरी जो था, जो मॉस्क्यू है, जो मस्जिद होते हैं, उनका एक अलग से आर्किटेक्चरल फॉर्म था जिसमें जो रूफ होता है उसको पिलर से सपोर्ट करते हैं। और जो मॉस्क्यू के अंदर एक ओपन कोर्टयार्ड होता है जहाँ पे एक लगभग पॉन्ड, एक तालाब सा होता है। सो ये इस तरीके का मॉस्क्यू इस्लाम में हर जगह देखने को हमें मिलता है। ये देखिए एक और पेंटिंग है, ये क्या डिपिक्ट कर रही है कि इस पेड़ है, ये पेड़ रिप्रेजेंट हो रहा है एक खलीफा से कि खलीफा रूल कर रहे हैं और कहीं पर तो बहुत ज़्यादा पीस है कि चलो ठीक है, उन्होंने वो सारी चीज़ें एक्सेप्ट कर ली है, वो खुश हैं। और कहीं पर क्या है, कहीं पर लड़ाई झगड़े भी हैं, तो दोनों ही चीज़ एक राजा के रूल में हो सकती है। ये वो पेंटिंग बहुत खूबसूरती से बयां कर रही है कि ऐसा नहीं है कि अगर आप बहुत अच्छे किंग हैं या बहुत अच्छी क्वीन हैं आप, तो आपकी जो पूरी प्रजा है वो आपसे खुश ही रहेगी। लड़ाई झगड़े हर जगह होंगे ही, बस उसको डील करते हुए आपको कैसे वर्क करना है ये इम्पोर्टेंट हो जाता है। अब उसके अलावा इन्होंने डिस्क्राइब कर रखा है कि जो वो किले थे वो किस तरीके से बनाए जाते थे, किस तरीके से जो बिल्डिंग्स थी, minarets थे, टावर्स टावर्स थे, ये सब कैसे बनाते थे। और उसके अलावा जो एक और चीज़ इंपॉर्टेंट हो जाती है उनके लिए वो थी डेली प्रेयर और वीकली सरमन्स, कि इस्लाम में डेली प्रेयर बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और वीक में एक दिन ऐसा होता है सरमन का, यानी कि बिल्कुल इबादत वाला दिन होता है कि उस दिन आप उस एक पर्टिकुलर समय के लिए खुदा के ही हो गए। अब पैटर्न ऑफ कंस्ट्रक्शन में बात करें तो जो बिल्डिंग थी वो एक सेंट्रल कोर्टयार्ड के अराउंड बनाई जाती थी और ऐसा सिर्फ मॉस्क्यू नहीं बनते थे, ऐसे मॉस्क्यू भी बनते थे, जो वहाँ पे मौजोलियम्स होते थे वो भी बनते थे, जो कारवाज जो कारवान सेराइज होते थे, हॉस्पिटल पैलेसेस, कारवान सेराइज कौन से होते थे, ऐसी जगह होती थी जो सड़क के बीच में बना दी जाती थी कि अगर कोई राही है वो अगर वहाँ से जा रहा है, उसको रेस्ट करना है तो वहाँ पे वो रेस्ट कर सकता है। और डेजर्ट प्लेसेस जो थे, यानी कि जो भी ये बिल्डिंग्स बना रहे थे, सबका स्ट्रक्चर कैसा था, ऑलमोस्ट सेम ही था। और ये सारी चीज़ें ऑलरेडी कहाँ शो हो चुकी थी, बहुत सारी स्टोरीज़ में, जैसे कि लेजेंड्स जो रिवॉल्व अराउंड कर रही है हारून अल रशीद के, उनके भी अराउंड जो सारी चीज़ें हैं वो ये सब एक्सप्लेन कर रहे हैं। अब ये देखिए बहुत प्यारी सी लाइन है जो उन्होंने कुरान से ली है। वो क्या कहते हैं कि मे बी अगर कोई पूछे तुमसे कि भगवान क्या है, खुदा क्या है, तो उन्होंने बहुत गहरी बात कही है कि भगवान पता है एक नूर है जो हेवन से, जन्नत से आए हैं धरती पर, एक लाइट है जो हेवन से आई है अर्थ पर।
और उनकी लाइट पता है कैसी है कि वो जब चमकते हैं ना तो हर अंधकार रोशन हो जाता है, हर अंधेरा रोशन हो जाता है और वो जो रोशनी है वो सिर्फ बाहर सब कुछ रोशन नहीं करती है, वो भीतर भी सब कुछ रोशन कर देती है। So what does that mean कि जो अल्लाह है, जो खुदा है, वो कभी भी किसी इंसान में फ़र्क नहीं करेगा, वो हर जगह रोशनी ही फैलाएँगे, वो हर जगह अच्छाई ही फैलाएँगे। बहुत प्यारी चीज़ जो है वो वहाँ पर लिखी हुई है। अब जो इस्लाम है वो उसके अलावा इस्लाम के अंदर दो फॉर्म ऑफ राइटिंग थी। अब जैसे कि जैसे हम बात करें तो rejection of representing living beings in the religious art of Islam promoted two art forms. अब बहुत सारी आर्ट फॉर्म थी पूरे वर्ल्ड में, लेकिन इस्लाम ने माना किसको या उन्होंने इस अप्लाई किसको किया, कैलीग्राफी को और उसके अलावा आरबेस्क्यू को। अब कैलीग्राफी में क्या था, बहुत ही ब्यूटीफुल हैंड राइटिंग होती है और आरबेस्क्यू में क्या होता है, जो वेजिटल डिज़ाइंस हो गए, ज्योमेट्रिक डिज़ाइंस होते हैं, तो स्मॉल बिग इंस्क्रिप्शन जो भी हैं सब में इन्होंने यही चीज़ यूज़ करी है। कैलीग्राफिक आर्ट इन्होंने कुरान में यूज़ करी है। उसके अलावा उसको और अच्छे से सजाने के लिए प्लांट या फ्लोरल डिज़ाइन बनाते हैं। <clears throat> अब ये सब चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। इस्लाम में प्रेयर बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रेयर क्यों इंपॉर्टेंट हो जाती है? उनका यह है कि फ्राइडे को बहुत ही इंपॉर्टेंट डे हो जाता है कि जो फ्राइडे ही क्यों? क्योंकि फ्राइडे में माना जाता है कि on Friday greatest verses in the Quran was revealed. जो कुरान के सबसे बेहतरीन वर्सेस हैं, बहुत सारे बिलीव्स हैं फ्राइडे को लेकर के। तो फ्राइडे को ऐसा माना जाता है कि उस दिन वो जो एक घंटा है या डेढ़ घंटा दो घंटा जो भी है जिसमें हम प्रेयर करेंगे, उसमें हम अपना सारा बिजनेस क्लोज कर देंगे, सब काम क्लोज होगा। उस दिन सिर्फ भगवान की प्रेयर हो रही होगी, उस दिन सिर्फ अल्लाह की प्रार्थना हो रही होगी, इबादत हो रही होगी। सो प्रेयर्स बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है इस्लाम धर्म के अंदर। अगर हम ओवरऑल बात करें तो जो हिस्ट्री है सेंट्रल इस्लामिक लैंड का, उसमें तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। First is religion, second is community and third is politics. First हमारा रिलीजन है। किसी भी इस्लाम की अगर हम बात करें हिस्ट्री की, तो वहाँ पे रिलीजन बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो फर्स्ट क्या है हमारा रिलीजन, सेकंड क्या है हमारी कम्युनिटी और थर्ड क्या है हमारा पॉलिटिक्स। अगर हम शुरू की सेंचुरी की बात करें तो जो रिलीजन है और जो कम्युनिटी है और जो पॉलिटिक्स है वो एक ही हिस्सा थे, एक ही पार्ट थे। लाइक like, सब कुछ जो शुरू हुआ वो वैसे ही हुआ, लेकिन अगर हम धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट फाइव सेंचुरीज़ की अगर हम बात करें तो ये चीज़ें चेंज होनी शुरू हो गई थी कि पॉलिटिक्स अब यहाँ पे अलग हो चुकी थी, क्योंकि वो जो रिलीजन था वो ज़्यादातर किंगशिप में देखने को नहीं मिल रहा था। हाँ दिख रहा था, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही नहीं दिख रहा था, बट उसका असर जो था धीरे धीरे ख़त्म हो गया। जो सर्कल्स थे ये अलग अलग होना शुरू हो गए। पर बाद में जाके फिर भी जो मुस्लिम कम्युनिटी है वो ओवरऑल एक ही है, लेकिन जो सर्कल्स हैं वो क्या हो गए हैं, वो सेपरेट हो गए हैं। जो रिलीजियस आइडेंटिटी और पॉलिटिक्स है मोस्ट ऑफ द जगह पे ये एक दूसरे को ओवरलैप नहीं कर रही है। पर पॉलिटिक्स से ही ये चीज़ें अलग हुई हैं, लेकिन रिलीजियस और कम्युनिटी आज भी जो है वो बहुत सारी जगह एक ही है। और उनको सेपरेट कैसे किया जा सकता है? सेक्युलराइजेशन ऑफ मुस्लिम सोसाइटी कैसे? क्योंकि पहले भी देखा था हमने सुन्नी और शिया जो मुस्लिम्स होते हैं कि जो धीरे धीरे डेवलप हो रहे हैं, जिनके थॉट्स डेवलप हो रहे हैं, डेवलप इन द सेंस कि वो अपने आप को कोशिश करें एनवायरनमेंट के हिसाब से जो सेइंग्स है उसको चेंज करने की, तो वहाँ पर ये डिफरेंसेस हमको देखने को मिल सकते हैं। अब जो फिलोसोफर्स हैं और सूफीज़ हैं, इन्होंने इस चेंज को क्या करा था, सजेस्ट किया था कि सिविल सोसाइटी को ऑटोनॉमस होना चाहिए और वो अपनी प्राइवेट स्पिरिचुअलिटी है कि वो किस चीज़ पे जो है विश्वास कर रही है। सो, ये चैप्टर हमारा यहीं पे ख़त्म होता है। आई होप आपको समझ में आ गया है। अगर आपको फिर भी कोई भी कंफ्यूजन या क्वेरी है आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। I will try to answer each and every query as soon as possible. So thank you so much. Meet you all in the next video. अगला चैप्टर शुरू करेंगे हम uh, कल से। Thank you.